अगर आप अपने garden में plants grow करना चाहते हो चाहे वो फूलले हो या आप खूबसूरत leaves वाले plant अपने garden में add करना चाहते हो तो उन प्लाण्ट को add करने केलिए आपको जो है nursery में जाना होगा और nursery से आपको इन plant की read जो है 50-100 रुपीज से बिल्कुल भी कम नहीं मिलने वाले हैं तो इन पोधों को अगर आप cutting से ग्रोप करते हो तो बहुत यहासानी से आपके गार्डन में cutting से ग्रोप हो जाएंगे. तो कटिंग से घ्रोप होने वाले पोदे कौन-कौन से हैं और किस तरीके से हम उनकी cutting को grow करते हैं तो मैं अपनी जानकारी में अपनी वीडियो में यह बताती ही रहती हूं तो आज कुछ ऐसे खुबसुरत लीफस्वाले पोदों के बारे में बताऊंगी जिनको हम जो है कटिंग से आसानी से ग्रोव कर सकते हैं अगस्त और सप्टेंबर के महीने में तो देरी ना करते हैं देखते हैं कि कौन-कौन से प बात करूंगी सिंगोनियम प्लांट के सिंगोनियम प्लांट जो होता है बहुत ही खुबसरत लीफस्वाला प्लांट होता है और बहुत से कलर इसके आते हैं आपको जो भी इसका कलर मिलता है तो आप सिंगोनियम प्लांट को बहुत आसानी से कटिंग से रेडिक कर सकते हो नर्सरी से अगर आप इसको लेने के लिए जाते हो तो 50-100 रूपीज में आपको यह मिलेगा तो अगर हम नीचे की साइड इसमें देखते हैं तो कितनी सारी जड़ेस की बनी हुई है आप इसको यहां से कट करके आसानी से कटिंग से इसको ग्रो कर सकते हो बहुत आसानी से हो जाता है सिंगोनियम प्लांट की चाय कोई सी भी वराइटी हो उसी को आप कटिंग से विल्कुल आसानी से तयार कर सकते हो और बात करते हैं यह बहुत ही खुबश्रक लीब सवाला प्लांट होता है यह कहीं वराइटी में यह आता है इसकी बड़ी लीज भी आती है चू तैयार कर सकते हो जिसकी छोटी सी कटिंग आप उपर की साइड से डिप कटिंग भी ले लोगे इतना साहिए आप इसको मिट्टी में गडाल देते हो जिए इसे अपनी जड़े बनाने लगते हैं और बहुत ही फास्ट ग्रो भी ये प्लांट हो जाते हैं तो आप इसको भी अच्छे से तैयार कर सकते हो मैंने आपर जब इसकी कटिंग ग्रो की हुई थी तो अब देख सकते हो कितने लियर्स इसमें से बाहर आ चुकी है तो आप इस पोदे को भी कटिंग से आसानी से रेडी कर सकते हो एक पोदे से अनेको प्लांट इसके भी बना सकते हो मेरी आप यह पर यह cutting ही grow है देख सकते हो और यहां पर है friends अल्टरा नैंत्रा प्लांट यह भी बहुत ही खुबसरत लीव स्वाला प्लांट होता है इतनी फास्ट ग्रो इस प्लांट की भी cutting होती है बहुत तेजी के साथ यह बढ़ जाता है तो अगर आपको इसकी भी cutting कहीं से मिलती है तो आप इसको भी अपने गार्डन में फिरी में ही एड़ कर सकते हो बहुत आसानी से grow हो जाता है इसका जो यहां पर यह area होता है सिर्फ इसको आप मिट्टी में लगाएं और यहीं से काफी सारी जड़ेस की 8-10 दिन के अंदर ही बनने लगती है 8-10 दिन में आपका इप्ल लेकर लिए अपने गार्डन में रमकर सकते हो यह üç बैब्ल इसकी अपी चोटी सी कटिंग लेकर अगर लगाते हो तो यही आपके गार्डन में काफी सारी अपनी ब्रांचिस निकाल लेते हैं और देखने में यह बहुत ही खुबसूरत लगते हैं तो यहाँ पर वेरिगेटिड जो लीवस वाला प्लांट होता है यह भी बहुत ही खुबसूरत लगता है तो फिर इसमें चाहे ग्रीन वाल प्लांट होता है बहुत फास्ट ग्रोई प्लांटे नि लेकंगे बहुत बहुत आसानी से लगा सकते हों कही से आपको कर एक और चारे जो सकते हैं कंदे क्योंकि इसकी stem में और लेस में पानी रहता है तो आप जब इनकी cutting लगाते हो कम पानी का यूज करें cutting लगाने के बाद आप extra watering cutting के अंदर बिल्कुल भी ना करें तो आपके garden में ये भी काफी अच्छी तरीके से ग्रो हो जाएगा purple hard plant और फ्रेंड्स याँ पर है बहुत ही खूबसरत leaves वाला cabbage flower plant ये भी दो वराइटी में आता है याँ पर cream color में जो होता है वो भी आता है और याँ पर है ये pink color में white color में आता है तो आप इसकी cutting आसानी से grow कर सकते हो मैंने इसकी cutting grow की हुई है पहले भी शेयर की है तो अभी देख सकते हो plant बनकर ready हो चुका है बहुत ही fast growing plant होता है cutting से तो आप इसको cutting से बहुत आसानी से फिलालगस्त के महिने में grow कर सकते हो गर इस plant के आपको कहीं से cutting मिलती है और friends याँ पर है wondering जो plant ये भी देख सकते हो उनके ये फूबसरत leaves कितनी प्यारी लगती है तो इसको भी हम cutting से आसानी से तयार कर सकते हैं बहुत ही fast grow होने वाला पोदा होता है आप इसकी cutting छोटी से ले ले तो cutting से आसानी से grow कर सकते हो इसको छोटे पोट में लगाए या आप बड़े पोट के अंदर डाल दे तो ये आपके garden में बहुत अच्छे से तयार हो जाएगा बिल्कुल भी care नहीं मागने वाले plant होते हैं बहुत ही कम care में चलने वाले पोदे होते हैं तो वांडरिंग जो plant को आप जरूर ग्रो कर सकते हो cutting से और friends एक ऐसा ही प्लांट होता है लाल सा प्लांट देख सकते हो कितनी अच्छी इसकी leaves जो होती है वो लगती है तो यह आपको जगा जगा पर कहीं पर भी मिल जाएगा तो आप इसकी छोटी सी cutting ही लेकर अगर अपने गार्डन में डाल देते हो काफी सारे प्लांट इससे भी आपके बन जाएंगे बिल्कुल भी cutting फैल नहीं होती बहुत ही hardly plant होता है और बहुत ही खूसरत होता है छोटे बड़े पोट में आसानी से ग्रो हो जाता है तो आप इसको भी cutting से बिल्कुल तेयार कर सकते हो और फ्रेंट्स अब बात करते हैं आपर जैड प्लांट की जैड प्लांट को भी हम बिल्कुल ग्रो कर सकते हैं इसकी दो से तीन इंच की भी cutting ले लेंगे तब भी grow हो जाएगी बड़ी cutting लेते हैं तब भी grow हो जाएगी तो यह बहुत ही फास्ट ग्रो होने वाला प्लांट होता है cutting से कहीं से भी आपको इसकी cutting मिलती है तो वहीं से आप इसकी cutting लेकर अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हो तो यह भी बहुत ही कम केर में चलने वाला प्लांट होता है तो आप इसको भी cutting से बिल्कुल तैयार कर सकते हो गस्त और सितंबर के महीने में और फ्रेंस अब बात करते हैं यहां पर बॉल्विंग जू प्लांट की बॉल्विंग जू प्लांट जो होता यह भी बहुत ही खुबसरत लीवस वाला प्लांट होता है यहां पर देख सकते हो कितनी खुबसरत इसकी जो लीवस होती है यह लगती हैं हैंगिंग बास्किट के बहुत ही बैस्ट प्लांट होते हैं तो आप इसको भी अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हो जो बहुत ही खुबसरत एक लुक लिये रहता है पूरे पोट को यह कवर कर करते हैं तो आप इसको एक बार लेकर अपने गार्डन में ग्रो करते हो कहीं पर इसकी कटिंग मिलते हैं वहीं से लेकर आप इसके यह आपके गार्डन से बिल्कुल भी नहीं जाने वाले होते हैं तो आप इसको भी कटिंग से आसानी से रेडी कर सकते हो बोल्विंग जू भूकом हो जाता है बहुती फास्ट जो यह होता है इसकी भी कटिंग बिल्कुल भी फैल नहीं होती है तो आप इसको भी कंट से रेडिक एल सकते तो इसी राहिप कुछ ऐसे पोद्वों को लेकर खुबसुरत से जो बहुत ही खुबसुरत लीवस वाले प्लांट होते हैं बहुत ही कम देख भाल में चलते हैं और कहीं से भी हम इनकी कटिंग मिलती है तो हम उनको कटिंग से आसाने से तैयार कर सकते हैं कम बजट में हमारा पैसा भी जादा इन पैसो कटिंग पर पोधों पर नहीं होगा तो आप इन पोधों को कटिंग से बिल्कुल रेडी कर सकते हो तो अगर मेरी जान करें आपको अच्छी लगी हो कमेंट कर जरूर बताना लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना ओके गाइज बाए